एक बार की बात है, जॉन नाम का एक युवक था जो एक छोटे से गांव में रहता था। जॉन का एक प्रसिद्ध चित्रकार बनने का सपना था, लेकिन वह आत्मसंदेह और असफलता के डर से संघर्ष करता रहा। एक दिन जंगल में टहलते हुए जॉन एक बूढ़े व्यक्ति से मिला जो एक सुंदर परिदृश्य का चित्र बना रहा था। जॉन बूढ़े आदमी की प्रतिभा से चकित था और उसने उससे बेहतर चित्रकार बनने के बारे में सलाह मांगी। बूढ़ा मुस्कुराया और बोला, मेरे प्यारे लड़के, सुधार करने का एकमात्र तरीका अभ्यास करना, अभ्यास करना और कुछ और अभ्यास करना है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको खुद पर विश्वास करना चाहिए और कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, चाहे आप कितनी भी बार असफल क्यों न हो जाएं। जॉन ने बूढ़े आदमी की बातों को दिल से लगा लिया और अपने शिल्प में अपना सर्वस्व लगाने का निश्चय करके अपने गांव वापस चला गया। उन्होंने अपने चित्रों में अपने दिल और आत्मा को उंडेलते हुए हर दिन अभ्यास किया। कई चुनौतियों और असफलताओं का सामना करने के बावजूद जॉन ने कभी भी खुद पर और अपने सपने पर विश्वास नहीं खोया। साल बीतते गए और जॉन के चित्रों को पहचान और प्रशंसा मिलने लगी। दुनिया भर से लोग उसके काम की प्रशंसा करने आए और आखिरकार वह प्रसिद्ध चित्रकार बन गया जिसका उसने हमेशा सपना देखा था।